बिना पैसे बिज़नेस शुरू करने के बेस्ट तरीके, कमाएँ लाखों रुपए। क्या आप बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, लेकिन आपके पास पैसे नहीं हैं? तो घबराइए मत, क्योंकि आज ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पैसा कमाना चाहते हैं, पर अगर उनके पास बिज़नेस शुरू करने के लिए पैसे नहीं होते तो तब भी वो अपना बिज़नेस शुरू करते हैं। ठीक इसी तरह से आप भी अपना बिज़नेस इन्वेस्टमेंट के बिना शुरू कर सकते हैं। अगर आप बिज़नेस करने की सोच रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप कोई ऐसा बिज़नेस करें जिसमें आपको पैसा इन्वेस्ट ना करना पड़े, तो यहाँ हम आपको कुछ बेस्ट बिज़नेस बता रहे हैं, जिनको करके आप हर महीने लाखों रुपए कमा सकते हैं और वो भी बिना निवेश किए। Drop shipping business. Drop shipping business आप अपने घर से बैठकर बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हैं और इस बिज़नेस को आप अपने स्मार्टफोन की मदद से कर सकते हैं। आज कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसके पास स्मार्टफोन ना हो। बस आप अपने स्मार्टफोन का इस्तेमाल कीजिए और ड्रॉप शिपिंग बिज़नेस आज से ही शुरू कर दीजिए। इस बिज़नेस को कोई भी इंसान बहुत सरलता के साथ शुरू कर सकता है। बस इसके लिए आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर बनाने होंगे, साथ ही साथ आपको अपना नेटवर्क भी स्ट्रांग बनाना होगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको पहचानें और जानें। जब आप अपना बिज़नेस शुरू कर लें तो उसके बाद आप अपने बिज़नेस को सोशल मीडिया जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम इत्यादि पर प्रमोट भी कर सकते हैं। इस बिज़नेस में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको उसमें लागत के नाम पर कुछ भी नहीं लगाना होगा और आप अपनी मर्जी से प्रोडक्ट भी डिसाइड कर सकते हैं। इस तरह से जब आपके डिस्ट्रीब्यूटर आपको ऑर्डर प्लेस करेंगे तो आपको उस ऑर्डर को पूरा करना होगा। इस काम को शुरू करने के लिए आपको एक भी रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं होगी और कुछ टाइम में आप देखेंगे कि हर महीने आपकी एक बहुत अच्छी इनकम होने लगी है। Online business. अगर आज के टाइम की बात की जाए तो ऑनलाइन बिज़नेस करना एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि इसको करने के लिए आपको लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत होगी। पर अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो तब आप अपने मोबाइल से भी इस काम को शुरू कर सकते हैं। ऑनलाइन बिज़नेस करने के लिए आपको किसी भी तरह के इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। आपको बस इतना करना है कि आप जिस भी सब्जेक्ट में बहुत अच्छी पकड़ रखते हैं उन्हें करके आप पैसे कमा सकते हैं। तो इस तरह से ऑनलाइन बिज़नेस करने के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि YouTube channel, affiliate marketing, blogging, photo selling, online store, content writing और online teaching. Bill auditing business. अगर आप बिल ऑडिटिंग के बारे में नहीं जानते तो पहले हम आपको बता दें कि इसका मतलब होता है कि अगर किसी बिल में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो उसे चेक करना, यानी कि उसे ऑडिट करना। यह बिज़नेस करने में बहुत आसान है और इसमें आपको बिल्कुल भी पैसे निवेश करने की ज़रूरत नहीं होगी। इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको सिर्फ इतना करना होगा कि किसी कंपनी से कांटेक्ट करना होगा, जो कि आप या तो सोशल मीडिया के थ्रू कर सकते हैं या फिर आप किसी रेफर प्लेटफॉर्म के थ्रू भी कर सकते हैं। इस तरह से जब आप किसी कंपनी से कनेक्ट हो जाते हैं तब आपको वहां से बिल ऑडिटिंग का काम करने को दे दिया जाता है और इस बिज़नेस को आप दूसरे लोगों से करवा कर अपना कमीशन रख सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप खुद भी इसे कर सकते हैं। बता दें कि शुरुआत में आप चाहें कम काम करें, लेकिन धीरे-धीरे आप इस बिज़नेस से हर महीने लाखों रुपए कमा सकते हैं।
Office supplies. Office supply business भी आप बिना किसी इन्वेस्टमेंट के शुरू कर सकते हैं और हर महीने काफ़ी प्रॉफिट इस बिज़नेस को करके कमा सकते हैं। लेकिन अगर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि आखिर ऑफिस सप्लाई बिज़नेस होता क्या है, तो यहाँ हम आपको जानकारी के लिए बता दें कि जब किसी स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूट या ऑफिस में किसी तरह के सामान की रिक्वायरमेंट होती है तो वो आपसे ले सकते हैं, पर इसके लिए आपको पहले उनसे जाकर बात करनी पड़ेगी ताकि जब उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो वो आपको ऑर्डर करके उस चीज़ को मंगवा लें। इस तरह से आपसे जो भी प्रोडक्ट खरीदे जाएंगे उनका प्रॉफिट मार्जिन आपको मिलेगा। तो इस तरह से आप बिना पैसे लगाए इस बिज़नेस को आराम से शुरू कर सकते हैं। Event management. Event management एक बहुत ही प्रॉफिटेबल बिज़नेस है अगर इसको ठीक तरह से शुरू किया जाए तो। जैसा कि आपको मालूम ही है कि हमारे देश में शादी ब्याह बहुत ही ज़्यादा होते हैं और लोग इनमें पैसा भी दिल खोल कर खर्च करते हैं। इसके अलावा engagement party, birthday party, theme party वगैरह को भी लोग बहुत अच्छी तरह से सेलिब्रेट करते हैं। तो ऐसे में अगर आप इवेंट मैनेजमेंट बिज़नेस शुरू कर लेते हैं तो जब आपको किसी शादी, पार्टी या किसी समारोह का काम मिलेगा तो उससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसमें आपको केवल करना इतना है कि क्लाइंट की पसंद के हिसाब से प्रोग्राम डिज़ाइन करना है और अपना प्रॉफिट ले लेना है। यहाँ आपको बता दें कि इस बिज़नेस में जो प्रॉफिट मार्जिन होगा वो इस बात के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप चीज़ों को किस तरह से अरेंज करते हैं। योग बिज़नेस। आज के टाइम में हर इंसान खुद को खूबसूरत और फिट बनाने में लगा हुआ है, जिसके लिए वो योग और मेडिटेशन का सहारा भी लेता है। तो ऐसे में अगर आप योग बिज़नेस शुरू करें तो आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा। इस बिज़नेस को आप बिना एक रुपया खर्च किए शुरू कर सकते हैं। बस आपको योग ठीक से आना चाहिए जिससे कि आप लोगों को अच्छी तरह से सिखा सकें। अपना योग सेंटर आप अपने घर में ही खोल सकते हैं और जैसे जैसे आपका योगा सेंटर फेमस होगा वैसे वैसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोग मिलते चले जाएंगे, जिससे आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। फिर बाद में आपकी मर्जी है कि आप चाहें तो किसी और जगह पर अपना बड़ा सा योग सेंटर खोल सकते हैं। इस बिज़नेस को शुरू करके आप हर महीने लाखों रुपए आसानी से कमा सकते हैं। सिक्योरिटी एजेंसी। अगर आप बिना पैसा लगाए बिज़नेस करने के ऑप्शंस ढूंढ रहे हैं तो सिक्योरिटी एजेंसी भी एक बहुत ही पॉपुलर बिज़नेस आइडिया है, क्योंकि हमारे देश में साल भर त्योहारों का मौसम बना रहता है, जिसकी वजह से त्योहारों के टाइम पर जहां एक ओर देश भर में रौनक होती है तो वहीं सड़कों पर भीड़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। इसलिए इस भीड़ को कंट्रोल करने के लिए सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ती है। इस तरह से अगर आप सिक्योरिटी एजेंसी खोल लेते हैं तो त्योहारों के टाइम पर आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होगा, क्योंकि नया साल, दिवाली, ईद, क्रिसमस कुछ ऐसे अवसर होते हैं जब सड़कों पर बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो जाती है, तो उस टाइम भीड़ को कंट्रोल करने के लिए सिक्योरिटी की ज़रूरत पड़ती है। एसईओ कंसल्टिंग। अगर आपको इंटरनेट और सर्च इंजन की जानकारी है तो आप एसईओ कंसल्टिंग एजेंसी खोल सकते हैं, जिसके लिए आपको बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना होगा। ये बिज़नेस इतना अच्छा है कि अगर आपको कुछ क्लाइंट मिल जाएं तो आपको हर महीने काफ़ी अच्छी इनकम हो सकती है।
अगर आपके पास एक कंप्यूटर है और उसके अलावा आपको कंटेंट और ग्राफिक्स की थोड़ी जानकारी है तो आप इस बिज़नेस को बहुत ही आसानी के साथ शुरू कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि हर कस्टमर की नीड के अनुसार आपको अलग अलग एसईओ पैकेज बनाने होंगे और इसके बदले आपको एक अच्छी इनकम जनरेट करने का मौका मिलेगा। वैसे देखा जाए तो ये आपके लिए बहुत ही बेस्ट बिज़नेस साबित हो सकता है, क्योंकि आज डिजिटल मार्केटिंग एरा में हर इंसान को एक अच्छे एसईओ कंसल्टेंट की ज़रूरत पड़ती है। डांस इंस्टीट्यूट। अगर आपको डांस करना और सिखाना अच्छा लगता है तो आप अपना डांस इंस्टीट्यूट भी शुरू कर सकते हैं। यहाँ बता दें कि आपको इसके लिए किसी भी तरह के इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सारा काम आप बिल्कुल फ्री में शुरू कर सकते हैं। आप अपना डांस इंस्टीट्यूट अपने घर से ही शुरू कर सकते हैं। हो सकता है कि शुरुआत में आपके पास डांस सीखने के लिए कम लोग आएँ, लेकिन धीरे धीरे आपके पास ज़्यादा लोग डांस सीखने आने लगेंगे और इस तरह से कुछ ही दिनों में आप बिना पैसों के हर महीने काफ़ी अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।